हतम प्यूसी के सभी चात्रों को मेरा नमस्कारा हम निंदारस पार्ट को देख रहे हैं निंदारस पार्ट में पिछले क्लास में हमने देखा दो तरह के निंदाक लोगों के बारे में पहले वर्ग का और दूसरे वर्ग के निंदाक लोगों के बारे में हमने पिछले क्लास में देखा अब हम आगे के तीसरे वर्ग के निंदाक लोगों के बारे में देखते हैं पहले दो वर्ग के निंदक लोग सुभाववश निंदा करने वाले लोग और दूसरे वर्ग के निंदक लोग हैं मिशनरी निंदक ये दो तरह के निंदक लोग सिर्फ मजे के लिए दूसरां की निंदा करते हैं और दूसरां की निंदा करने के द्वारा वे अपने आपने एक आनंद का अनुभव कर लेते हैं अब हम देखते हैं तीसरे तरह के निंदक लोग वे हैं इर्शा द्वेश से प्रेरित निंदा करने वाले लोग पहले दो तरह के निंदक लोगों जैसे नहीं हैं ये लोग इर्शा द्वेश से प्रेरित निंदा करने वाले लोग बड़े दुखी होते हैं वे मजे के लिए दूसरों की निंदा नहीं करते हैं आपने जो इर्शा है उस इर्शा को शांत करने के लिए वे दूसरों की निंदा करते हैं तो देखते हैं इर्शा द्वेश से प्रेरित निंदा करने वाले लोगों के बारे में इर्शा द्वेश से प्रेरित निंदा भी होती है लेकिन इसमें वह मजा नहीं जो मिशनरी भाव से निंदा करने में आता है इर्शाद्वेश से प्रेरित निंदा करने वाले लोग इसमें वह मजा नहीं होता जो मिशनरी भाव से निंदा करने में होता है इस प्रकार का निंदक बड़ा दुखी होता है इस प्रकार का निंदक कभी भी खुश नहीं रहता वह बहुत ही दुखी रहता है क्यूंकि वह जो लोग उन्नती प्राप्त कर लेते हैं उन लोगों के बारे में वह हमेशा इर्षा करता रहता है इसलिए वह बड़ा दुखी होता है इर्षा द्वेश से 2400 गंटे जलता है और निंदा का जल छिड़क कर वह कुछ शान्ती का अनुभाव करता है 2400 गंटे दिन रात वह दोसरों के बारे में जलता रहता है जो सामर्ती वाले लोग हैं उस तरह के लोगों के बारे में वह 2400 गंटे हमेशा जलता रहता है और उस जलन को शांत करने के लिए वह निंदा करता है निंदा का जल चिड़क कर अपने मन में जो जलन है दूसरों के प्रती जो जलन है उस जलन को शांत करने के लिए वह निंदा का जल चिड़क लेता है और शांती का अनुभव कर लेता है ऐसा निंदक बड़ा दयनिय होता है अपनी अक्षमता से पेडित वह बेचारा दोसरे की सक्षमता के चांद को देखकर सारी रात श्वान जैसा भौंकता है ऐसा निंदक बड़ा दयनिय होता है इस तरह के निंदकों को देखते हैं अमें एक दया आती है क्यूंकि इर्शद्विश से प्रेवित निंदक लोग जो हैं उन्हें कभी भी खुश नहीं रहते हमेश दुखी रहते हैं हमेश उनके मन में जलन इर्शा रहती है इसलिए इस तरह के लोगों को देखर दया आती है अपनी अक्षमता से पेडित अक्षमता मतलब सामर्थ्य ना रहना दूसरों के सक्षमता के चांद को देखकर जो सामर्थ्य वाले लोग हैं जो भी साधना करने के में सामर्थ्य है उस तरह के सामर्थ्य वाले लोगों को देखकर ये बिचारा अक्षमता से पेडित वह निंदक व्यक्ति सामर्थ्य ना रहने वाला व्यक्ति क्या होता है श्वान जैसा वह रात भर श्वान जैसा भौंकता रहता है मतलब जो श्वान है वो हमेशा रात में भोंगता रगता है अगर कोई आए या अगर कोई शब्द सुनाई दे तो वो श्वान भोंगता रगता है कुट्ता भोंगता रगता है उसी तरह यह निंदक वेक्ती भी उसे कभी भी शांत नहीं मिलता मन में या उसे कभी भी जीवन में खुशी नहीं मिलती दूसरों की सक्षमता को दे कर दूसरों की साधना को दे कर इसलिए वह रात दिन उस साधना वाले वेक्ती के तरफ जलता रहता है श्वान जैसा वह नि इरित्त निंदा करने वाले को कोई दंड देने की जरूरत नहीं है। इर्षा के सुभाव के कारण उनका जो शरीर है कभी वह स्वास्त्य प्रद नहीं होता। जलन के द्वारा आप चैन से सोये और वह जलन के कारण सो नहीं पाता। आप शांती से निद्रा कीजिए, सोये और वह तुमारे बारे में जो इर्षा करता है वह वेक्ती जलन के कारण, इर्षा के कारण रात नहीं सो पाता है। उसे और दंड क्या चाहिए और क्या दंड चाहिए इस तरह के लोगों को। रात में शांती से जो या चैन से निंद नहीं आती है, उस तरह के लोगों को और दंड देने की जरूरत नहीं है। दूसरों की सक्षमता को, दूसरों के सामर्ति को देकर जो वेक्ती रात भर सो नहीं पाता है, उस वेक्ती को और दंड देने की जरूरत नहीं है। इसलिए लेक करते हैं वह व्यक्ति वह निंदक व्यक्ति स्वयम दंडित होता है वह खुद अपने आपको अपने मन को अपने शरीर को दंड देता है निरंतर अच्छे काम करते जाने से उसका दंड भी सक्त होता जाता है अगर सामर्थी वाला व्यक्ति हमेशा अच्छे काम करते जाने से निंदक व्यक्ति का कस्त दुगना होता जाता है जैसे एक कवी ने एक अच्छी कविता लिखी इर्शाग्रस्त निंदक को कस्त होगा जब अगर एक और अच्छी लिख दी तो उसका कस्त दुगना हो जाएगा अगर एक कवी ने एक अच्छी कविता लिखी तो उससे इर्शा करने वाला व्यक्ति जो है उसे कस्त होता है अगर इस कवी ने और भी अच्छी अच्छी कविता लिखी तो उस निंदक वेक्ति का कस्त जो है जलन जो है वह बढ़ता जाता है वह दुगना होता जाता है एहे इर्शा द्वेश से प्रेरित निंदा करने वाले वेक्तियोंके बारे में लेककने बताया है एरडने रीतिया एरडने वर्गदा निंदकर बग्ये मदलने वर्गा मत्तो एरडने वर्गदा निंदकर बग्ये कलिदक्लासल्ली नोडिर भुदो इगा मूरनी वर्गदा निंदकरु अवरन्न इर्शा द्वेश से प्रेरित अन्थेल्डरे इर्शे असूए इंदा निंदने मडवंत जनरू इगा मूरनी वर्गदा निंदकरु निंदने मडवंत दल्ला अवर मनुसिनल्ली यारू सामर्थ्य उल्लावरू इद्धार यारू साधने निंदने माड़्थार अवर बग्ये इर्शे असूए इटकोंडू कोरक्त इर्थारू लेककरु हेल्तरे, इरीतिय निंदकरิगे बेरियावदे शिक्षि कोडवअ अगत्य इंल्ल, आवरू स्वतह तमगेतावे शिक्षे न कोट्च Consumer leisten यारू सामर्थ्य उल्लवरू इद्धार, यारू साधनियन्ना तम्म सवंत सामर्थ्य吃ंद माढटार, अंतहवर बग्य इसामर्थ्य वन्न हम धिर्वन्तवरू, अवरिगे ओण्टाप्ततbody, असुविए द्वेशा उन्टाक्ततbody, हाð गेद्वर न्ोडि चिन्तिस्त, अवर प्रैतिया सैनु मध्यदले रोण्त वहां के सोन्नै मात्र, इँ चिंते अन्वांत अदु मनुषय, मनुषयननना जीवन्त वागी सुड़ता इर ost चीते अदु मनुश्य सत्त मेले सुढूपस अधु मनुष्य जीवन्त वागी अवनन सुढूपस यवुदू चिंत दिए चिंते यावाग मनुष्यनले इर्थदो आ मनुष्य यावत्तु एल्गे नकानुदिल्ला अवनों यावत्तो उल्ले दागुदिल्ला अवनिगे 3.2. लेककरु हेल्तारे इंतवर बग्ये इंतवरिगे यावदेरित्या शिक्षे कोडवा अगत्य इल्ला अवरु कोरोगूदर मोलका तमगितावे शिक्षे एन्ना कोट्ट कोळ्तारे अवर रात्रीडी निद्धेमाडदे इन्नोबर बग्ये चिन्तिस्ता इद्तारे नियुबैकादरे आरामदल्ली निद्धेमाडी आवरु मात्र निम्मा सामर्थिकेन नोडी चिन्तिस्ता कोरक्ता मत्तु निन्दिस्ता रात्रीडी निद्धेमाडदे इर्तारे अन्थ वरिगे जीवन दिल्ली इर्बे का द्धुयनू निम्मदी शांती निम्मदी सर्याद निद्डे इद्वी इल्लद इद्डरे मनुष्यन बदको याकि बेको अदू नाई पाडू हागागी अन्थ वरिगे बेरे शिक्षे नकडवा गत्तिय लां छले लेक करू हेलवन्त दू उसे आओर क्या दंड चाई है निरंतर अच्चे काम करते जाने से उसका दंड भी सक्त होता जाता है उसका दंड भी सक्त मतलव खटीन होता जाता है नाउ जीवन जल्ली निरंतर वागी वड़्ले केल सवन्ने माडता होदा हागी ये नमना कंडर आगदा वरियार इदारे नम भग्यी इर्षे नेटकोंड अवरो इदारे आवरीगे नम एलगे इनकंडू आवरा कस्ट इन्नु जास्तियाकता होकता देन थिली लेक करू इल हेलतारे उनका जो कस्ट है उनका जो जलन है वह दुगना होता जाता है उस जलन को शांत करने के लिए वह इर्षा करता है और निंदा करता रहता है यहां तक आपने पहले वर्ग दूसरे वर्ग और तीसरे वर्ग के निंदकों के बारे में देखा अब आगी का जो पैरेग में निंदा का उद्गाम किस तरह से होता है इस विचार के बारे में लेकक ने बदाया है निंदा का उद्गाम ही हीनता और कमजोरी से होता है हीन भावना और कमजोरी सामर्त्य ना रहना कमजोरी मतलब सामर्त्य ना होना मनश्य अपनी हीनता से दबता है हमेशा वह हीन भाव ना के कारण दबता है वह दोसरों की निंदा करके ऐसा अनुभव करता है कि वे सब निक्रिष्ट हैं और वह उनसे अच्छा है वह दोसरों की निंदा करने के द्वारा क्या करता है ऐसा अनुभव दोसरों की निंदा करने के द्वारा अपने आप में सामर्त्य नहीं है इसलि यह दोसरों की मिंदा करने के द्वारा वह समझता है कि बाकी सब लोग निकरस्ट हैं नीच हैं और वह उनसे अच्छा है उसके अहम की इससे तुष्टी होती है उसमें जो अहंकार है मैं उन सब लोगों से श्रेस्ट हूँ यह जो अहंकार है उस अहंकार के लिए तृपती मिलती है तुस्टी प्राप्ट कर लेता है उसके अहमकी से तुस्टी मिलती है और बड़ी लकीर को कुछ मिटा कर छोटी लकीर बड़ी बनती है एक बोड़ पर आप बड़ी लकीर को डाले और उसके नीचे और एक छोटी लकीर को लिखे कौन सी लकीर बड़ी है उपर वाली बड़ी है नीचे वाली छोटी लकीर है लेकिन यह निंदक व्यक्ति क्या करता है अपने आपको श्रेष्ट समझने के लिए बाकि सब लोग निक्रिष्ट ऐसा दिखाने के लिए वो क्या करता है निंदा करने के द्वारा अपने आपको श्रेष्ट दोसरों को निक्रिष्ट समझ लेता है जैसे उस बड़ी लकीर को और भी छोटी कैसे उसे इरेज करने के द्वारा और भी छोटी जो नीचे वाली छोटी लकीर है उससे भी छोटी उस बड़ी लकीर को इरेज करे तो क्या हो जाता है नीचे वाली वह चोटी लकीर ही बड़ी बन जाती है उसी तरह यह व्यक्ति निंदक व्यक्ति क्या करता है अपने आप में सामर्त्य नहीं है दूसरों की जो सामर्त्य को देखकर सक्षमता को देखकर वह क्या करता है दूसरों की निंदा करने के द्वारा वे सब निक्रिष्ट हैं मैं श्रेस्ट हूँ ऐसा समझ लेता है अहंकारी बन जाता है बड़ी लकीर और चोटी लकीर एक उदाहर अंदिया है लेकक ने जिस तरह से इर्शा करने वाला जो वेक्ती है या निंदक वेक्ती है वह अपने आपको श्रेस्ट बाकी सब लोग निक्रिष्ट ऐसा समझने के जो विचार है उस विचार के लिए लेकक ने यहां पर उदाह अंदिया है बड़ी लकीर और चोटी लकीर बड़ी लकीर और चोटी लकीर को कैसे बड़ी बनानी है बड़ी लकीर को इरेज करके कितना इरेज करना है वह नीचे वाली जो चोटी लकीर है उससे भी चोटी बनानी है तब नीचे वाली वह चोटी लकीर ही बड़ी बन जात उसी तरह निंदक व्यक्ति दूसरों के निंदक करने के द्वारा अपने आपको शेस्ट समझ लेता है ज्यों ज्यों कर्मक्षीन होता जाता है त्यों त्यों निंदक की प्रवर्ति बढ़ती जाती है ज्यों ज्यों कर्मक्षीन होता जाता है कर्म मतलब काम करना परिश्रम कर जब निंदक वेक्ति में परिश्रम करने की जो क्षमता है वह कम होती जाती है तो मन में ऐसा विचाराता है कि दूसरों की निंदा करे जो जो कर्मक्षीन होता जाता है परिश्रम कम होता जाता है त्यों त्यों निंदा की प्रवर्ती बढ़ती जाती है जो कोई काम नहीं होत उस तरह के विक्ति उसके पास कोई भी काम नहीं है तो उस तरह के विक्ति के मन में ऐसा आता है ऐसा एक विचार आता है कि किसकी निंदा करें लेकर करते हैं जो व्यक्ति परिश्रम नहीं करता जो व्यक्ति लेजी है उस तरह के व्यक्ति के मन में ही ए सब विचार आते हैं कि किसकी निंदा करे निंदा की प्रवर्ती बढ़ती जाती है किस व्यक्ति में निंदा की प्रवर्ती बढ़ती जाती है जो कर्म क्षीन होता जाता है उसमें कटिन कर्म ही इर्शा देश और उनसे उत्पन निंदा को मारता है तो यह निंदा की प्रवर्ती वह नाश होने के लिए क्या करना है मनश को ज्यादा ज्यादा परिश्रम करना च यह निंदा की प्रवर्ति कम होती जाती है इंद्र बड़ा इर्शालू माना जाता है क्योंकि वह बड़ा निठल्ला है निठल्ला मतलब लेजी है इंद्र बड़ा इर्शालू इंद्र देवता को हम इर्शालू देवता मानते हैं क्योंकि जो भी वेक्ति सामार्त्य वाला वेक्ति या जो भी वेक्ति परिश्रम करता है उस परिश्रम वेक्ति के प्रती इस इंद्र देवता को हमेशा इर्शा या जलन रहता है क्योंकि इंद्र कभी भी परिश्रम नहीं करता वह निठला है वह लेजी है इसलिए स्वयम वह लेजी होने के कारण वह निठला होने के कारण दूसरों के परिश्रम को देखकर दूसरे जो लोग हैं परिश्रम के द्वारा उपर आते हैं उस तरह के लोगों को देखकर इंद्र को हमेशा देश या इर्शा आती है निंदा करता है वह स्वर्ग में देवताओं को बिन उगाया अन्न बे बनाया महल और बिन बोये फल मिलते हैं आ कर्मन्यता में उन्हें अपरतिश्टितो होने का भई हमेशा बना रहता है इसलिए कर्मी मनुश्यों से उन्हें इर्शा होती है स्वर्ग में देवताओं को बिन उगाया अन्न मतलब भक्त जो लोग है भक्त लोग देवताओं को हमेशा परिश्रम का फल देते हैं परिश्रम का जो अन्न देते हैं सब कुछ देवताओं को भक्त दे देते हैं तो देवताओं को भक्त देवताओं जो हैं स्वर्ग में उन लोगों को बिना परिश्रम के सब कुछ मिल जाता है इसलिए लेकर करते हैं आ कर्मन्यता में उन्हें अप्रतिस्टित होने का भई बना रता है आ कर्मन्यता मतलब परिश्रम ना करना कर्म ना करना परिश्रम ना करने के कारण वे लोग लेजी होने के कारण अप्रतिस्टित अपने प्रतिस्टा को कब दोसरे लोग कलंक लगाते हैं ऐसा भई हमेशा उन लोगों को रहता है इसली ये कर्मी मनुश्यों से वे इरशा करते रहते हैं कर्मी मनुश्य परिश्रम करने वाले मनुश्यों के प्रती उन लोगं को हमेशा इरशा होती रहती है इन्नो बरन नाव निंदी स्वेक्वान्व भावने हेगी बर्त दे अधके लेककरु हेल्टरे निंदाका उद्गाम हीनता आवर कमजोरी से होता है हीन भावने इन्फिरियाल्टि कम्पलेक्स मत्तु कमजोरी सामर्थ्य इल्लदे इर्वंथत दु हगगी इवंदु कीलरी में एनिदे मत्तु सामर्थिय इल्ल दिर्वंथद्दु इए एरडु कारणगलिंदागी इन्न बरन्न अंदरे सामर्थिय इरु अवर बग्गे अवरन्न द्वेशिस्बेकु अवरन्न निदिस्बेकु अन्न अंदो भावने मनसिनले उन्टाप्त दे इए क्लीलर में इरु आवरु मत्तु सामर्थिय इल्ल दावरु इन मड़तरे तन्ना नुता अनुश्रेस्टा इन्नो बरु वेरे वरु निक्रिस्टा अंठेलि तिल्कोंडो अवरन्न निंदिस्था तन्ना उंदो अहंकारके पुस्टी अन्न तंदु कोल्तरे उसकी अहमकी इससे तुस्ती होती है इरीती भाविसुदुरेंद अवरा अहंकारके उन्दो त्रिप्ती लभिस्त दे बड़ी लखीर कोकुच्य मिटा कर उदहरनेगे इगा तन्नल्ली सामर्थ्य इल्ला तन्नली कीलरी में इदे इन्नो बड़ उन्दो एलिगे इन्न नोडी इन्नो बड़ सामर्थ्य इन्नो बड़ साधने इन्न नोडी इगेलरी में मत्तु सामर्थ्यलोर इल्लदे इरुवंत वेक्टिगे इनाप्त दे अवरन निंदी स्बेकु अनंतले बाविस्त अनिस्त दे अवरन निंदी सूधर मोलका, अवरन द्वेश्य सूधर मोलका, तानी स्रेष्टा, अवरेल्लरु निक्रिस्टा, अन्तेली, अन्द कोळ्ताने अधु हेगें थेल्दर उदाहरने कोटिदारेल लेक करो, उन्दु दोड्ड गेरेंन निवहागी, अधर केलगी उन्दु सन्न गेरेंना हागी अ सन्न गेरेंने दोड्ड गेरेंनाकी हेगे माढ़वांततु? मेलीन दोड्ड गेरेंन, इरेज माडी, अधन वरेसी सन्न दुमाऑमेक। यस्टु संदू, क्य़कीन संदगेरें इन्तलू, संदगेरें माडबेक्ड़ники, मेलीन दोड़केरें आवग याउदू दोड़ताक्त में खेलकेरें दोड़ताक्त अधिरीत्ति egu सामर्थिये इल्लएस्टानी स्टरेश्टाने थेली अंधु कुलताने हागा दरे इनिंदरे या स्वभाव विये निदे इदु सम्पूर्णवागी मनसिनिंदा नाशा आगबेकु अन्ता दरे एन माडबेकु वनिश्या परिश्रमा पड़बेकु परिश्रमा वंदे इदिक्के दारी यारु एनू केलस इल्लधे सोमारियागी कुत्कोंडिर तर अन्तल्सवरी यारनस निंदि स्वभाव बरफंimize इरोवरिगे हाग अदरे इनिंदनिय सोभाव इकीलरी में अन्वन्तदु इदल्ल सम्पोणवागी नाशा आगबे कोंथा अदरे मनुष्यनिके इरवन्तदु वंदे उन्दु दारी अदु परिश्रमा परिश्रमा पट्रे इन्थह मनुष्य कुड मेल बरलिके साध्या कटिन कर्म ही इर्षा द्वेश आवर उन्से उत्पन्न निंदा को मारता है कटिन कर्मा जो जो कर्मक्षीन होता जाता है त्यों त्यों निंदा की प्रवर्ती बढ़ती जाती है कर्मक्षीन होता जाता है कर्मा अंथेल्दु परिश्रमा परिश्रमा यावागय रोधिल्व आवग इनिंदने प्रवर्थी कुड जास्ति आपता होक्त दें हाग अधरे इनिंदने प्रवर्थी कड़िमे आगवे किदरे कटीन कर्म परिश्रम पड़बेकू आवगले इर्षा द्वेश अवरु उन्से उत्पन्न इर्षे वेशा असुये मत्तु अधरिंद हुट्टिकोंडन तहा निंदने इदे लवकुड संपूर्ण वागी कड़िमे आपत दे इंद्र बड़ा इर्षालू माना जाता है इंद्र देवते यन्ना इर्षालू असुये इर्वंत तहा देवतें थेलिक करीतारे याकिन थेलिद्र इंद्र या वगलो सोमारी आवनो अरामवागी इर्वेकादन था उन्दो अरामवाद जीवनाना बयसुवना हागगी स्वर्ग में क्योंकी वह निठल्ला है निठल्ला अन थेलिद्रे सोमारी इंद्र आर्था यारो परिश्रम पड़तार यारो परिश्रम दिन्द तपसीन मुलका तन्न हुद्धिगे यारो बर्ता इद्दारो अन्तवर अन्न काणुवाग इंद्र निगे द्वेश उन्टाक्ततते असुईय परततते उदहर निगे नंदगोक्कुलदेल्ली नंदगोक्कुलदे जनरल्ल सेर्कोंडू परवत्तत पूजे एन्न माडिदागा इंद्र निगे जनर मेले नंदगोक्कुलदे जनर मेले असुईय उन्टाक्ततते अवन्न सिट्टुगोंड आवर मेले तन्ना प्रतापवन्न तोर आधिले क्रिष्णना प्रभावदिन्दागी अधिया आवदु कुड इडोरुदिल्ला हागगी इलिले ककरोहिल्वन्त दू इंद्र उबसोमारी देवते स्वर्ग में देवतावंको बिन बोया अन्न अन्न बे बनाया महल अवर बिन बोये फल मिलते है् सर्गदिलेर वन्θη एल्ला देवतेगलीं सहा भकतरू तम्म भकति इन्द यल्लवन्नू सहा प्रदानमाड़तरे यल्लवन्नू सहा कोड़तरे हागागी लिलेककर हेलवन्ततदु अवरिगे याउदे परिश्रमा इल्लदे यल्लवू कोडा तन्निन ताना गीए लभ्या आप्ततदे हागागी अवरु सो मार्या गिद्दारे सो मार्या दतक्षन अवरिगे परिश्रमा पड़ोर बग्ये असुए द्वेशा उन्टाक्तदे आ कारण दिन्दागी अवरु निंदनेना माड्तर आ कर्मन्यता में उन्गे अप्रतिश्टित होने का भाई बनारता है इसलिए कर्मी मनुश्योंसे उन्गे इर्शा होती है आ कर्मन्यता अंथेलिदरे परिश्रमा पड़दे इर्वं थद्दू तान सुतह परिश्रम पडवुदिल्ल सोमारी आगिद्धेने हागागी अन्तहा मनुष्यरिगे अप्रतिस्टित तन्न प्रतिस्टेगी यल्ली धक्य उन्टाक्त दो अन्नो भया अवरिगे यावागलू इद्दे इर्थदे इंद्र स्वतह सोमारी यल्ली तन्न इई इंद्र पदवीगे धक्य उन्टाक्त दो इदिक्य यारू बेर यारो अक्रमण माड़ता रान्नो भया अवनानो यावत्तु काड़ता इर्थदे इसलिए कर्मी मनुष्यों से उन्टाक्त दे तो यहां तक हमने निंदा किस तर से मन में उद्भाव होता है दो कारणों को यहां लेकक ने बताया है हीनता और कमजोरी तो आगे के जो विचार है उस विचार को हम आगे के क्लास में देखेंगे धन्यवाद